आकाश्वाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं फ्रादेशिक समाचार नमस्कार समाचारों के साथ मैं धारना सच्देव पहले एक अपील कोबीड मरीजों की संख्या फिर से बढ़ रही है इसलिए सभी श्रोताओं से अपील है कि कोई भी कोता ही न बढ़ते सभी सुरक्षा उपायों का पालन करें और पैतालिस वर्ष से उपर के वे सभी लोग जो टीके की पहली खुराक ले चुके हैं वे निरधारित समय पर दूसरी खुलाक भी प्राप्त कर लें सुरक्षित रहें और इन तीन आसान उपायों का पालन करें मास्क पहने दो गस की दूरी है जरूरी सुरक्षित दूरी बनाए रखें हाथ और मुझ साफ रखें अब समचार परशुनाम जय अन्ती और अक्षित रतिया का पर्व भी आज कोविड गाइट लाइन्स के भगवान परशुराम से प्रातना की जबलपूर में श्री परशुराम धाम मटा मार स्थित प्रतिमा का आज अभिशेक के साथ विश्नु सहस्त राम सोत के 108 पाठ परशुराम 40 पाठ पूजन अर्चन और महा आर्थी भी की गई भगवान परशुराम के प्रकटोचसव पर परवनाने की अपील की गई और शंगाबाद आगर मालवा और सतना में भी अक्षेतरितिया और परशुराम जयनती पर विशेश पूजा अर्चना की गई प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी ने आज प्रदान Мंतरी किसान सम्मान निदी योजना के तहत देश के 9 करोड से अधिक किसानों को आर्थिक लाब की आठ्वे किस्त जारी की विश्वी की सबसे बड़ी प्रत्यक्ष नकदी हस्तान तरन योजना के माधियम से 20,000 करोड से अधिक राशी सीदे लाबार्थी किसानों के खातों में भेजी गई है प्रधान मंत्रिय ने सबसर परदेश के विभिन हिसों में इस योजना का लाब पा रहे है किसानों से बाच्चीत की 24 फरवरी 2019 में शिरू की गई पीम किसान सम्मान ने दी योजना का लाब करोडों किसानों को मिला है इस योजना के तहट एक साल में 6,000 रुपे तीन किस्तों में सीधे किसानों के खाते में भेज़े जाते हैं अब तक 11 करोड 28 लाग से अधिक किसानों को इस योजना का लाब मिल चुका है और 116,000 करोड से अधिक की राशी सीधे किसानों के खाते में भेजी गई है कुरोना महामारी की पहली लहर के दोरान करीब 43,000 करोड रुपए की राशी सीदे गिसानों के खातों में भिजवाई गई थी आज प्रदेश भर में इद का तिहार मनाया जा रहा है लोग दूर से ही एक दूसरे को मुबारक बात दे रहे हैं राधानी भुपाल में कोविड गाइडलाइन के चलते ईद का और बड़ी मस्जिदों में ईद की नमाज अदा की नहीं किये जाने का फैसला किया गया बुपाल के शहर गाजी सेद मुश्ताक अली नदवी ने लोगों से अपील की है कि गाइडलाइन का पालन करते हुए तिहार को मनाएं जबलपूर में अधिकतर लोगों ने घरों में नमाज अदा की खैर की दुआई मांगी और बिना गले मिले ही दूर से एक दूसरे को मुबारक बाद दी मस्जिदों के इमाम मुजिन और कमिटी के चुनिंदा पदादिकारियों ने नमाज अदा कर रस्म अदाएगी की पाँच पाँच की संख्या में लोगों को अनुमती दी गई थी मुफ्तिय आजम मुलाना मुहमद हामिद अहमद सिद्धी की ने प्रदेश की जनता को ईद की मुबारक बाद दी उन्होंने सबी से महावारी से बचाव इसके लिए एहतियाद बरतने की अपील की उजाएन होशंगाबाद सतना आगर मालवा में मुस्लिम धर्मावलंबीयोंने दुल्फितर का तिवहार आज अपने अपने घरों में ही नमाज अदा कर मनाया इस अबसाय पर मुस्लिम धर्मावलंबीयोंने कوروना जासी बिमारी के खाथमे को लेकर लाससी बादत की चिन्दवाणा में लॉकडाउन के चलते लोगों ने अपने घरों में नमाज अदा की और इत दूसरे को मुबारक बाद दी मध्या प्रदेश उचनिया आया ले ने दुशकर्म पीडित नावालिक किशोरी को 24 माग के गरपात की इजाज़त दे दी है नियायमूर्ती नंदिता दूबे की एकल पीट ने पीडिता का मेडिकल टीम द्वारा परिक्षन किये जाने के बाद यह अनुमती दी कोट ने कहा कि तीन दिनों के अंदर गरपात की प्रक्रिया पूरी कर ली जाए कोट के आदेश पर आठ मई को पीडित किशोरी का मेडिकल परिक्षन कराया गया नेताजी सुपार शंदर भोस मेडिकल कॉलिज जबलपूर के गाइनोकलोजी विभाग ने परिक्षन के बाद रिपोर्ट में यह कहा कि चिक्षकों के देखरेक में इसका मेडिकल टेर्मिनेशन ओफ प्रिक्षन के तहट गरपात कराया जा सकता है केंद्रिय संसुरिती मंत्राले ने शिवपूरी जिला मुख्याले परस्तित शहीद तातिया टोपे समाधी स्तल के समारक के रूप में विकास संबंधी प्रस्ताव को शीगर तयार करने के लिए जिला प्रशासन को पत्र लिखा है इस मामले में सांसत के पी आदव ने कहा कि वीर त्यात्या टोपे हमारा गर्व है उनके महान बलिदान स्तल को राष्ट्रियस मारक के रूप में विक्सित करने हैं तो हम प्रया प्रभारी सचिव ज्यानेश्वर बीपाटल ने आगरमालवा जिले के भ्रमन के दोरान कल गोविड-19 संक्रमन के संबंध में जिलादिकारियों से बैटक ली इस बुलिटन में फिलाल इतना ही बुलिटन के अंधमेक अपील हमेशा ध्यान रखे मास्क और दोगस की दूरी हाथ दोना भी है जरूरी नमस्कार